वेलकम टो रोशी हयात किचिन बिसमिल्ल्य रमाने रहीम अस्सलाम अलेकुम फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे लहुरी फिश फ्राइड बहुत ही मज़े की बनती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है ये और इसको आप स्टोर करके भी रख सकते हैं मेरिनेट करने के बाद में तो यह और भी टेस्टी लगती है तो मेरी स्रेसिपी को आप जरूर ट्राइड कीजिए एकदम से क्रिस्पी लहुरी फिश फ्राइड फिश जो है बहुत ही मज़े के लगती है तो इसको जो है बनाना शुरू करते हैं हम देखिए इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर फिशली है मचली इसको अच्छे से वाश कर लिया है वाश करने के बाद में एक स्टेनर के उपर रख दिया है मैंने यहाँ पर तक्रीब देड़ किलो मचली का यूज किया है और स्टेनर पर रखने के बाद में जब इसका पा नमक लेंगे दो छोटा चमज परते हैं यहां पर है नहें निया पोड़ा टथर लेइएक जया के पबला ठेर हम्आख धनी परी हमें कि लसनर्त का पेस्ट लेंगे दो बचममज और यहां पर मैंने इसके बाइडिंग के लिए मैं अच्छे मैंने बेशन लिया है तक्रीबन आधा कप और इसमें बहुत अच्छा सा कलर देने के लिए हम फूट कलर का यूज़ करेंगे वैसे ऑप्शनल है लेकिन आप डालेंगे तो इससे कलर बहुत अच्छ से मिक्स हो जाए कितना बढ़िया कलर आ गया है इसका और अब इसे हम मैरिनेट करेंगे तो उसके लिए मैंने यहां पर फिश ले रही है फिश को मैं अच्छे से हम एक पीस डालता हुए इसमें अच्छे से हम मैरिनेट कर देंगे देखिये बहुत देकिए अब सारी फिश मैंने डाल दी है हाथहों से मेरिनेट करेंगे जाता फिश को बढ़िए यह तो ऑसक्छ सारा फिश के ऊपर अच्छे से लग जाए और यह अच्छ से मैरिनेट कलिए रहा देंगे हम तकरीबन मैंसे चार से पास घंटे के लिए रख दूँगी लेकिन अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे ओवर नाइट भी रख सकते हैं और भी बैटर हो जाता है लेकिन अगर आपके पास टाइम की शौटेज है तो आप इसे कम टाइम के लिए भी रख सकते हैं जाद एक एक पीस हम इसमें डालेंगे इसे ओवरलोड हम नहीं करेंगे जिसे जादा एकदम से भर जाए और फिश फ्राई होने में बहुत प्रॉबलम हो जाएगी तो हम इसमें इतना ही फिश टालेंगे जितने इसमें आजानी से आजाए और देखिए एक तरफ से फिश को हम फ्र में हम इसको पलट देंगी और ऐसा करने से इसके अंदर जो मौश्चर होता है वे एकदम से लॉक हो जाता है देखिए इसको हम दोनों तरफ से फ्राई कर लेंगे और 3-4 मिनट के बाद में हम फ्लेम को एकदम हाई पर कर देंगे एक बहुत अच्छा सक कलर देने की और फिश गरम गरम लहोरी फिश को आप चकनी के साथ में अब इसको सार्व की बहुत ही मज़े की लगतीया एक दिफरेंट टेस्ट है इसका और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है अगर आपको पसंद आती है तो मेरे वीडियो के नेचर फंश पका बटन है उससे क्लिक कीजिया और भी कीजिए और इसके साथ ही बैल आइकन के बटन पे भी क्लिक कीजिए अपना एक्सपिरेंस कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें दौाओं में याद रखें अल्ला हाफीज